दोस्तों, सफ़ेद दाग की सीरीज़ में ये तीसरा वीडियो है, इसको ज़रूर देख लीजिएगा। इसके पहले के दो वीडियो भी आपको बहुत ज़रूरी है अगर आप अपने सफ़ेद दागों को तेज़ी से ठीक करना चाहते हैं। तो अब हम बात करते हैं जिन लोगों को खाना बिल्कुल भी पचता नहीं, जैसे आपने एक टाइम खाना खा लिया या ब्रेकफास्ट किया, उसके बाद भी आपको लगता है कि आपको भूख नहीं लगती है, आपको खाना अच्छा ही नहीं लगता है, या आपने खाना खाया और उसके बाद ऐसा लगता है कि सीने पे रखा हुआ है, बिल्कुल ऐसा मन करता है कि निकल जाएगा और बिल्कुल खट्टी खट्टी डकारें आती हैं, आपको पेट भरा भरा सा लगता है, भारी भारी सा लगता है, खाना खाने के बाद बिल्कुल असहज महसूस होता है, गैस बनती है। ये सारी समस्याएँ अगर होती हैं तो आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप अपने बॉडी को जो वाइट पैचेस ल्यूकोडर्मा को तेज़ी से रिकवरी करना चाहते हैं तो इसमें सुधार करने की बहुत ज़रूरत है। इसका मतलब आपका जो डाइजेशन सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा वीक है। इसके लिए आपको क्या करना है कि आप लोगों को जीरा लेना है और सौंफ। जीरा घरों में आसानी से मिल जाता है और सौंफ वो जो पान में खाया जाता है, पान में इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो आपको मार्केट से सौंफ लेके आनी है, आसानी से मिल जाती है आपको किसी भी किराने स्टोर पे। अब आपको बराबर बराबर मात्रा में, जैसे 100 ग्राम सौंफ और 100 ग्राम ही जीरा मिक्स करके रख लीजिए। और चाहे तो आप उसमें बूरा आता है दोस्तों, वो गुड़ का बूरा होता है, वो कच्ची उसका गन्ने की जो गुड़ होता है उसका बना हुआ होता है। आप जाएंगे किसी भी हकीम की या जड़ी बूटियों की दुकान पर, वहाँ मिल जाता है, या किराने के स्टोर पे भी मिल जाता है। लेकिन आपको चीनी नहीं मिलानी है, सफ़ेद चीनी। सफ़ेद चीनी जहर है, आपको उल्टा काम करना शुरू हो जाएगा। आप जिस चीज़ के लिए हम ये उपाय बता रहे हैं, अगर आपने धोखे से भी कहीं चीनी उसमें मिला दिया तो आपको नहीं लेना है। आपको भूरा भूरा बूरा होता है, वो हल्का सा रेड कलर का होता है, वो लेके आना। अगर वो नहीं मिलता तो आपको ऐसे उसे अगर आप मिल जाता बहुत अच्छी बात है, उसको भी मिला लीजिए। आपका अगर सौ सौ ग्राम आपका जीरा और सौ ग्राम सौंफ है और पचास ग्राम आप उसमें वो गुड़ का जो बूरा है, चीनी का बूरा है, वो मिलाना है। सफ़ेद नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मार्केट में बहुत सारे <coughs> लोग चीनी का बूरा जो सफ़ेद होता है वो मिलाकर बेच रहे हैं, तो वो नहीं लेना है। आप जाइए, बहुत सारी जड़ी बूटियों की जो दुकान होती है वहाँ पर आसानी से मिल जाता है, या जो लोग आप किराने के स्टोर पे जाएंगे तो वहाँ भी मिल जाता है। अब आपको इसको प्रयोग कैसे करना है, आपको एक चम्मच खाना खाने के बाद सुबह और शाम को उपयोग करना है। एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को, और उसके बाद बीच में दोपहर में एक चम्मच, तीन बार आपको इसका उपयोग करना है। इससे आपका जो वात, पित्त और कफ है, ये तीनों संतुलित रहेंगे। दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त है पेट के डाइजेशन सिस्टम को भी सुधारने के लिए। आप इसका नियमित करना है। जैसे बहुत सारे लोग सोचेंगे कहाँ इसको, तो आप एक पुड़िया बना के, जैसे लोग गुटखा वगैरह खाते हैं, उसी तरह आप पुड़िया बना के इसकी रख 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 सकते हो जेब में। तो आप थोड़ा थोड़ा कम से कम तीन बार आपको उपयोग करना है। आपको लंच में खाने के बाद, फिर उसके बाद दोपहर में, मतलब दोपहर में की मतलब है कि जब खाना खाने के दो तीन घंटे के बाद तीन बार करना है, और शाम को लंच के बाद ऐसा करना है तीन बार। इससे आपका डाइजेशन सिस्टम बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा, इतना मजबूत हो जाएगा, इम्यूनो सिस्टम भी मजबूत हो जाएगा। आपकी जो भी ये गैस की समस्या है, खाना पचने की समस्या है, या भारी भारी बस ये सभी समस्याएं आपकी सही हो जाएंगी पेट की। दोस्तों, अगर आपका पेट सही हो जाएगा तो समझ लीजिए कि आप विटिलिगो सफ़ेद दाग की समस्या में एक रामबाण कामयाबी हासिल कर ली आपने। तो ये आपको ज़रूर करना है प्रत्येक सफ़ेद दाग के व्यक्ति को। आप देखेंगे कि आपको कितना बेस्ट महसूस होगा। आप इसको आजमाइए, इसका प्रयोग करिए, और हम पार्ट चौथे में आपके लिए वीडियो लेकर।